और इस बीच एक बड़ी खबर भी है, इंटरनाशनल शिपिंग लेन पर हूती का हुआ है बड़ा हमला, जहां साउथ रेड सी में हूती ने बड़ा अटाक किया, ड्रोन और एंटी शिप मिसाइल से यह हमला किया गया, अमेरिका ने हूती के हमलों को नाकाम कर दिया है, हूत कि साजिश जरूर थी कि बड़ा हमला यहां पर बोला जाए, जहां ड्रोन और एंटी शिप मिसाइल से हमला किया गया, हमास के खिलाफ गाजा में ऑपरेशन शुरू करने के साथ ही, इसरेल ने अंदेशा जताय था कि हमास के पास केमिकल हथियार भी हो सकते हैं, अब ये श चक 60 साबित हुआ है, ऑक्टूबर में इसरेल ने हमास के लड़ाकों के पास से मिले मैनूल के आधार पर ये दावा किया था, आब इसरेली से ना उस सुरंग तक महुचने में कामियाब हुई है, जहां केमिकल हथियारों के जखिरे के साथ ही हथियार बनाने की मशीने रॉकेट प्रहार का जवाब इसरेल का एर डिफेंस सिस्टम है, हमास की एंटी टैंक मिसाइल का जवाब भी सेना के पास है, लेकिन हमास के पास एक ऐसा हतियार भी है, जिसके प्रहार को रोकना बेहत मुश्किल है, क्यूंकि हमास की ताकत सर्फ ये रॉकेट नहीं है हमास के हत्यारों के जखीरे में सिर्फ वारूद नहीं इस्राइल का दावा सच हुआ है और इस बात के सबूत मिले हैं कि हमास केमिकल एसे भी लैस है खलासा एक सुरंग की तलाशी के दोरान हुआ सुरंग के भीतर केमिकल वेपिन की पकायदा फैक्टरी लगाई गई थी केमिकल का बड़ा भंडार भी मौझूद था सुरंग में ऐसी मशीने मौझूद हैं जिससे केमिकल्स को मिला कर उन्हें विध्वनसक बनाया जा रहा है इतना बड़ा ये इलाका है यहां रसायन से भरे जितने कंटेनर हैं उसे देखकर तो यही अंदाजा होता है कि हमास के पास केमिकल हत्यारों का बहुत बड़ा जखीरा मौझूद है और हो सकता है हमास जिन तस्वीरों को दिखाकर इसराइल पर वाइट फॉस्पोरस के हमले का आरोप लगाता है वो हमास के केमिकल हत्यारों के प्रहार के ही निशान है माना जा रहा है कि गाजा में कई केमिकल हत्यार की फैक्टरी हो सकती है हमास चीन की मदद से केमिकल वेपिन बना रहा था नौर्थ कोरिया से भी रसाइनिक हत्यार बनाने में मदद की आशंका है अब सवाल है कि क्या हमास केमिकल हत्यार बनाने में काम्याब हो गया है या फिर अभी सिर्फ कोशिश चल रही है अगर हमास के पास केमिकल हत्यार मौजूद है तो इस्राइली सैनिकों को इसका बहुत बड़ा काम्याजा उठाना पड़ सकता है इस बीच गाजा से लेकर वेस बैंक तक इसराइल की सेना का उपरेशन जारी इस बीच सीज फायर की कोशिश जारी बिलिंकन फिर इसराइल पहुंचे बिलिंकन ने सोमवार को सेयुक तारब अमिरात और साओधी अरब में बातचीत की है लेकिन रास्ता नहीं निकल पा रहा है इसराइल ने सोमवार को वेस बैंक में अपने सैनिकों पर हमला करने वाले फिलस्तीनी लड़ाकों पर गोली बारी की इसराइल की सेना वेस बैंक के जनिन में लगातार ओपरेशन चला रही दूसरी तरफ दक्षणी गाजा के खान यूनिस अलाके में इसराइली फोर्स ने 30 से अधिक हमास खिकानों पर हमला करने का दवा किया एक रिपोर्ट में ये दावा भी किया गया था कि आईडिया फोर इसराइल इंटेलिजन्स शिन बैट ने हमास नेता यहाया सिन्वार का पता लगा लिया गाजा में ऑपरेशन शुरू होने के बाद इसराइल ने अपनी इंटेलिजन्स को बहुत ज्यादा मजबूत कर लिया है हमास की ठिकानों का पता लगाने के लिए मोसाद के कई एजिंट तैनात किये गए यही वज़ा है कि इसराइली सेना को पूरा यखीन है कि बंधक जल्द छड़ा लिये जाएंगे यारो रिपोर्ट टीवी ने इन भारत फार्श यारो यारो बंधक जल्द बंधक जल्द एजिए बंधक जल्स का लिए बंधक जल्स कि बंधक जल्स दुटब घएंगे